हेलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरी YouTube चैनल पर दोस्तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी छोटी छोटी बात है और टीप शेर करने वाला हूँ जो कि सुनने में तो बहुत छोटी बात है लेकिन इत्विल क्रिएट अ इंपक्त इन यूर लाइफ जहां दोस्तो अगर आज सही आपने अपनी लाइफ में ये टिप्स को अमल करना शुरू कर दिया तो आप मैसूस करेंगे कि आपकी लाइफ में कुछ पॉजिटिव सुधार आ रहा है कुछ पॉजिटिव चेंज आ रहा है एंड डेट विल ट्रांस्फोर्म यर लाइफ तो चलिया दोस्तों बीना स्माइल करने से आपका फोटोग्राफ कितना अच्छा आता है तो अब आप इमेजिन करें कि अगर आप पूरी लाइफ स्माइल करते रहेंगे किसी भी सिचुवेशन में तो आपकी लाइफ की दील चल रही है वो कितनी अच्छी हो सकती है और आप जरा सोची आपको कैसे अगर पसंद है वह लोग जो हमेशा उदास रहते हैं गमगीन रहते है जिनके चैरह हमेशा मुर्जा मुआ हरे है यह पर ऐसे लोग पसंद है जो एपी हैं करतें मेरी तरह क्यों है अगर में करना से कि है। में तो आप आदर डालिए कि आप स्माइल करें आप मैसूस करेंगे कि अंदर से ही आपको अच्छा मैसूस हो रहा है और आपकी लाइफ में कुछ पॉजिटिव शेंज आ रहा है दोस्तों मैंने ऐसे काफी लोगों को देखा है जो हमेशा ही नेगेटिव सोचते हैं उनके सामने आप कोई भी अच्छी से अच्छी सिचुएशन भी लाके रख दो तो उसमें भी सबसे पहले गलतिया ही निकालेंगे और सबसे पहले नेगेटिव ही देखेंगे इसके opposite कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो हमेशा पॉजिटिव बोलते हैं पॉजिटिव सोचते हैं उनके सामने आप बुरी से बुरी सिचुएशन भी लाके रख दो तो उसमें भी वो लोग कुछ पॉजिटिव देखने की कोशिश करेंगे और पॉजिटिव उसमें से कु कैसे लोग पसंद होंगे वही ना जो हमेशा पॉजिटिव सोचते हैं तो आपको भी आज से क्या करना है आपको भी पॉजिटिव बोलना है पॉजिटिव सोचना है पॉजिटिव देखना है अपने आसपास हो रहे ही चीजों में अच्छा ही देखने की कोशिश करें और अच्छा बोले इससे होगा क्या कि आपकी एक impression ऐसी बनेगी कि यह जो आदमी है हमेशा positive सोचता है लोगों में अच्छा ही देखने की कोशिश करता है और situation में अच्छी चीशे तुनने की कोशिश करता है तो आपकी respect बढ़ेगी और आपके प्रती लोग ज्यादा attract होंगे औ तो from today always speak positive. My third tip always speak good things behind the people. लोगों के पीट पीछे उनके बारे में अच्छा बोले. दोस्तो आपने ऐसे काफी सारे लोगों को देखा होगा जो सामने तो अच्छी बाते करते हैं मीठी बाते करते हैं लेकिन पीट पीछे चूगली करने लगते हैं बुरा ही करने लगते हैं क बलकि उनके खुद के बारे में ज्यादा पता चल रहा होता है. For example, Rahul, Rohit के बारे में क्या बोल रहा है? इससे मुझे Rohit के बारे में कम और Rahul के बारे में ज्यादा पता चलता है. तो आपको आपसे क्या करना है? आपको उल्टा करना है. आपको पीट पीछे लोगों के बार और दूसरा होगा क्या कि अच्छा ही जो होती है वो multiply होके आप तक वापस आनी है और example जिसके भी बारे में आप अच्छा बोल रहे होंगे वो जब चार जनों से सुनेगा कि आप उसके बारे में अच्छा बोल रहे थे तो वो भी आपके बारे में अच्छा सुनेगा आपकी एक अच्छी image create होगी उसके दिमाद में भी तो अच्छा ही multiply होके आप तक वापस आनी है और इससे opposite अगर आप बुरा वोलोगे बुरा ही करोगे तो बुरा ही भी multiply होके आप तक वापस आनी है तो my tip to you is speak good things behind the people so here comes my fourth tip talk less about yourself and more about others हम क्या चाहते कि लोग हमारे बारे में हम से ज्यादा बाते करें हमें सुने, हमें समझे, हमारी तारीफ करें आपको ऐसा नहीं करना है आपको लोगों में ज्यादा इंटरेस दिखाना है उनके बारे में बाते करनी है उनको क्या अच्छा लगता है ये इसकस करना है और एक्जाबल कोई सामने वाला आपको बता रहा है कि कल में मार्केट गया था ऐसा हुआ वैसा हुआ और आपने बीच में ही उसकी बात काट दी और बताना शुरू कर दी आपने बारे में ये बंदा मज़ेदार है इससे बात करके मज़ा आगया मिलके मज़ा आगया तो लोग आपके प्रती एट्रेक्ट होंगे और आपको पसंद करने लगेगे तो माइ फूर्थ टिप वस टॉक और अब अब अदर्स एंड लेस अब यॉर्सल्स तो माइ फिफ्ट एंड लास्ट टिप इस गिव कॉंपलिमेंट पर इवन स्मॉलेस तिंग्स दोस्तों आप जब भी किसी से बात कर रहे होते हैं तो आप अबजर्व कीजिए कि आपको उनकी कोई बात अच्छी लगती है या उनकी पर्सनलिटी में कुछ अच्छा लगता है या उनको कुछ भी अच्छा लगता है तो आप उनको compliment दीजिए, उनको बताईए, उनकी तारीफ कीजिए, उनको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा For example, मैं कली किसी से बात कर रहा था और मुझे उनकी tie बहुत अच्छी लगी तो मुझे अच्छी लगी तो मैं उनको बता दिया कि सारखी tie बहुत अच्छी लग रही है तो इससे क्या उनको बुरा लगेगा? बिल्कुल भी नहीं, उनको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा और उल्टा वो आप ही को पसंद करेंगे, आप कॉम्प्लिमेंट उनको दे रहे हो लेकिन पसंद आप हो रहे हो और सम्टाइम्स तो आपकी एक छोटी सी कॉम्प्लिमेंट लोगों का पुरा दिंग बना दे थी, वो पुरा दिंग खुश रहते है तो अगर आपके एक छोटे से कॉम्प्लिमेंट देने से लोगों के भीच खुशिया पहल रहे है तो इससे बहतर क्या हो सकता है तो ये वो पांच टिप्स थे जो आज मैंने आपके साथ डिसकस किये दोस्तो सुनने में तो ये टिप्स बहुत ही छोटे लग रहे होंगे लेकिन देट विल कुरेट अ बिग इंपक्त इन यो लाइफ आपको और भी ऐसे वीडियो के अपडेट आते रहे हैं आप मुझे फेस्बूक और इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर सकते मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में देदी है और आई होप आपको आज का ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा तो प्लीज एक लाइक करना न नहीं पहाँ हम दोलो आपको आपक offen रंपको कर दोदक accents करते विलों डिश्या क्योंक कर देता प्लीज सन्दा टाली एक कर में हक ऊपक पहां अपको थाह attracting दो करतेत्थ को आपको आपको आपकी थालीं लागा हे है बहाँ नहाँ आपको आपकバ algum हैं हैं दो की खक आलीज